असलाम वालेकुम प्यारे बच्चों आज हम धुवम जमात की दर्सी किताब से पढ़ने वाले हैं बातों बातों में जमा हिस्सा धुवम जमा का अमल तो हम सबी जानते हैं जमा करना यानि मिलाना हमारे पास एक मिसाल है गौरी के पास 15 रुपिये थे और इसके अब्बो ने मजीद 26 रुपिये दिये तो बताओ अब गौरी के पास कुल कितने रुपिये हुए अब हम ये देखेंगे गौरी के पास कितने रुपिये थे और इसको अब्बो ने कितने रुपिये दिये की जमा करना है हम देखेंगे कि इकाई के मुकाम पर पाच और छे है और दाई के मुकाम पर एक और दो हम जमा का अमल इकाई की तरफ से शुरू करते हैं तो हम पहले पाच और छे की जमा करेंगे पाच और छे की जमा किस तरह करेंगे हम लाइन बनाएंगे पहले पाच विद्वाटनों कि हम जमा करेंगे एक दो तीन चार पाइशे साथ आठ नव दस घियारा दोनों की जमा कितनी आ रही गैरा 11 कैसे लिखते हम एक एक आई एक दाही 11 तो हम एक निचे एकाई के मुकाम पर लिखेंगे और हासिल कर एक लिखेंगे दाही के मुकाम अब हम दाई के मुकाम की जमा करेंगे दाई के मुकाम पर उपर एक है और नीचे है 2, 2 रेक, 3 और एक हासिलगा केतै हो गया 4 तो हमारा ज़्वाब क्या आया चार दाई एक, अक्ताय एक तालेस और गोरी के पास कुल कितने रुपे थे 41 रुपे इसी तरीके से हम ने बातों बातों में जमा कर लिया